आज वापस अपने शहर लौट रही थी। ट्रेन में बैठकर किसी के साथ बात करने का मन आज था नहीं, वरना अक्सर अनजान मुसाफिरों से दोस्ती करके ही लंबे रास्ते तय करने की काफ़ी पुरानी आदत है मेरी। तो सोचा अपने पहले प्यार अपने ईयरफोन से ही थोड़ी गपशप कर ली जाए। बस गाना सुनना शुरू किया ही था और यादों में खो गई।
सूखी पड़ी दिल की इस ज़मीं को भी गधे।
शहर में उसके होने का इंतज़ार न जाने कितनी सदियों से किया है, पर बदकिस्मती तो देखो मेरी कि अब वो गलियां, वो शहर मुझे अपनाने से इनकार कर चुके हैं। उस शहर से अब वो रिश्ता नहीं रहा मेरा। पर आज भी जब उस शहर से मुलाकात करने जाती हूँ किसी त्योहार के बहाने, तो उसकी खुशबू का एहसास हो जाता है। काफ़ी पुरानी यादें ताज़ा होती जा रही थी, जैसे हर चीज़ बस मुझे उसके और करीब ले जाना चाहती थी, जैसे हर चीज़ मुझसे इस मोहब्बत को अधूरा ना रखने के लिए गुजारिश कर रही थी, जैसे सब बस मुझसे वादे कर रहे थे जिनके सहारे वो मुझे मेरी मोहब्बत से मिलवाना चाहते थे। ट्रेन बस प्लेटफॉर्म से कुछ ही दूरी पर थी। मैं अब भी गाने सुन रही थी और नया गाना शुरू हुआ।
Hamari adhuri kahani, हमारी।
बस ये गाना मैंने उसी वक्त रोक दिया जिसे अब की बार इस सच्चे इश्क को उसकी मंजिल से मिलवाने का काम बस मुझ पर ही तो था। और hamari adhuri kahani की दास्तां मुझे अपने कानों में सुनाई देने लगी, जैसे कोई चीख रहा हो, बस अब और नहीं, इस कहानी को अधूरा मत करो। अब की बार जो आई हो तो इस मुलाकात को पूरा करके ही जाना। जो गिले शिकवे तुम दिखाना चाहती हो वो अपने जज्बातों से बयां कर ही दो, क्योंकि अब की बार जो तुम आई हो तो किस्मत लेकर आई हो, न जाने अब किस त्योहार का बहाना लेकर आओगी और अपनी कहानी को फिर से एक बार झूठी उम्मीद देकर अधूरा छोड़ जाओगी। तो सोच लिया कि अधूरी चीज़ों से मोहब्बत कर लूँगी, पर किसी से भी अधूरी मोहब्बत नहीं करनी अब। प्लेटफॉर्म आ चुका था। मैं अपने शहर में वापस आ गई थी। चारों तरफ काफ़ी ठंडी हवाएं थीं। दिवाली के कारण काफ़ी उजाला भी था। बस इस दिवाली अपनी अधूरी कहानी को एक हसीन मोड़ देना था। अंजाम क्या होगा इसकी फ़िक्र अब और नहीं करनी थी। और सोच लिया था कि इस सच्चे इश्क को अब और एक तरफा नहीं रखना।